उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती परीक्षा 2024 4700 पदों पर भर्ती, विज्ञापन जल्द होगा जारी। इस बार पेट कट ऑफ रहेगा नहीं रहेगा, सारे प्रश्नों का उत्तर आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rama Sir में। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं उत्तर प्रदेश लेखपाल नई भर्ती परीक्षा 2024 के बारे में, जिसमें 4700 पदों पर भर्ती होगी। इसका संपूर्ण जानकारी हम आपको पेपर कटिंग के माध्यम से दिखा दे रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने घोषणा किया है कि शीघ्र भरे जाएंगे लेखपालों के 4700 और पद, अधियाचन भेजा योगी। सीएम ने 7720 लेखपालों को बांटे नियुक्ति पत्र, कहा खत्म होगी लेखपालों की कमी। अमर उजाला पेपर की कटिंग मैंने आपको लगा के दिखा दिया है। लखनऊ न्यूज़ है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को लोक भवन में आयोजित मिशन रोजगार कार्यक्रम में नव चयनित 7720 लेखपालों को नियुक्ति पत्र वितरित किया। संपूर्ण जानकारी हम आपको पढ़ के सुना दे रहे हैं। इस अवसर पे इस अवसर के 4700 और पदों पर ही शीघ्र नियुक्ति प्रक्रिया पूरी हुई होगी, ऐसा उन्होंने कहा। इसके लिए आयोग को अधियाचन भेज दिया गया है। यह प्रक्रिया पूरी होते ही प्रदेश में लेखपालों की कमी समाप्त हो जाएगी। साथ ही उन्होंने नवचयनित लेखपालों से पूरी ईमानदारी और पारदर्शिता से काम करने के लिए कहा। योगी ने कहा कि ये नियुक्ति प्रक्रिया पूरी ईमानदारी और पारदर्शिता के साथ संपन्न हुई है। इसमें कहीं भी कोई भेदभाव नहीं हुआ है, कोई सिफारिश की आवश्यकता नहीं पड़ी। ऐसे में ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि प्रदेश में कारोबारी सुगमता के लिहाज से काम करें, गरीबों के जीवन को आसान बनाने के लिए विशेष काम करें। सीएम ने लेखपालों से कहा कि निवेश की संभावनाओं में आपका सकारात्मक सहयोग मिले। जात, निवास व आय प्रमाण पत्र के लिए जो समय समय सीमा तय की गई है उसमें काम को पूर्ण किया जाए। वरासत, नामांकन, पैमाइश और भूपयोग से जुड़ी कार्रवाई समय से पूरी हो। लोगों के बीच में आपकी अच्छी छवि बने और लेखपाल के नाम से लोग घबराएं नहीं। सीएम ने कहा कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में एक दो फीट जगह के लिए हिंसक घटनाएं होती हैं। अगर इस समय पर पैमाइश करके सीमांकन कर दें तो कोई विवाद नहीं होगा। कोई दबंग भूमाफिया सरकारी या गरीब की ज़मीन पर कब्जा कर रहा है तो वहां एंटी भूमाफिया टास्क के साथ जाकर हम बड़ी कार्रवाई करें। कहीं पर निवेश के लिए कोई प्रस्ताव आया है तो उसको समयबद्ध तरीके से आगे बढ़ा दें। बाढ़ जैसी आपदा में समय पर लोगों को राहत दें। उन्होंने कहा कि गलत तरीके से कोई भी कार्य न करें और न ही टेक्नोलॉजी और, और अधिक से अधिक टेक्नोलॉजी का उपयोग करें। राजस्व की पूरी व्यवस्था ही डिजिटलाइज हो रही है। ग्रामीण क्षेत्र में निवास करने वाला कोई भी व्यक्ति अगर परंपरागत रूप से ग्राम समाज की आबादी की ज़मीन पर मकान बनाकर रह रहा है तो उसकी ज़मीन का मालिकाना हक उसे घरौनी के माध्यम से मिल सके। इसके लिए अब तक तिरसठ लाख से ज़्यादा लोगों को हमने यह व्यवस्था दे दी है। इस वर्ष के अंत तक सभी एक दशमलव पच्चीस करोड़ परिवारों को यह सुविधा उपलब्ध करा दिया जाएगा। कामयाब नहीं हुए रोड़ा अटकाने वाले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि इस नियुक्ति प्रक्रिया को समयबद्ध तरीके से आगे बढ़ाने के लिए वर्ष 2022 में राजस्व विभाग ने अपना अभियाचन अधियाचन अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेज दिया था। चयन की प्रक्रिया पूरी ईमानदारी और पारदर्शिता के साथ आयोग ने संपन्न की है, लेकिन कुछ लोगों की फितरत होती है कि हर अच्छे कार्य में रोड़ा अटकाएं, लेकिन वे इस कार्य में रोड़ा अटकाने में सफल नहीं हुए। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं शीघ्र भरे जाएंगे लेखपालों के 4700 और अधिक पद। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यह जानकारी दी है। जो जानकारी निकल कर सामने आ रही है उसके माध्यम से मैं आपको संपूर्ण जानकारी प्रोवाइड करा रहा हूँ। जल्द ही 4700 पदों पर अधिसूचना जारी हो जाएगी। इसकी संपूर्ण जानकारी मैं आप सभी के बीच में प्रोवाइड करवा दे रहा हूं। मुख्यमंत्री ने 7720 लेखपालों को नियुक्ति पत्र बांटा है। उसी के संदर्भ में उन्होंने कहा कि जो पद खाली हैं संपूर्ण पद भर के लेखपालों की संपूर्ण प्रक्रिया को समाप्त किया जाएगा ताकि प्रदेश में लेखपालों की कमी न रहे। तो दोस्तों, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलेंगे आप सभी से एक नई वीडियो के साथ, एक नई वैकेंसी डिटेल्स के साथ, एक नई जानकारी के साथ। आप सभी लोग बने रहे वीडियो के अंत तक। वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करके उन्हें भी इसकी जानकारी दें। अपना प्रिपरेशन स्टार्ट करें। जैसा होगा पेट के बारे में भी आपको जानकारी दी।